गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं Adv Tulsi Ram Singh और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं अच्छे होंगे। मेरे एक सब्सक्राइबर ने मेरे से पूछा था, अ, उन्होंने पर्सनली मेल भी किया था, तो पूछा था कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है क्या उसके रिटर्न भरने के लिए, मतलब उसको रिटर्न भरना ज़रूरी होता। तो मैंने काफ़ी सर्च किया, अ, स्टडी करने के बाद मैंने सोचा चलो ठीक है देखता हूँ। तो मैं आ, उनको बताना चाहूँगा, मिस्टर नितिन, नितिन सबरवाल यूपी से हैं। तो इन, इनका जो सवाल था वो ये था कि क्या एक कोऑपरेटिव सोसाइटी को रिटर्न भरना ज़रूरी होता है। तो मैंने देखा तो जो Indian constitution बोलता है आर्टिकल 243 जेपी, ठीक है, वो रिटर्न के बारे में ही बताया गया है। तो सीधे बताता है कि अगर कोई सोसाइटी है तो इसमें मैं आपको बताऊंगा, अब इसमें लिखा हुआ है सीधा जो इसका लॉ है वो बता रहा हूँ कि every cooperative society shall file return within 6 month of the close of every financial year to the authority designated by the state government including the following matter, जैसे कि annual report of its activities, B its audited statement of account, C plan for, uh, plan for surplus, surplus disposal as the approved by the uh, general body of the cooperative society, and next list of amendment to the by law of the cooperative society if any, हाँ if any. अगला नेक्स्ट है declaration regarding date, date of holding of its the general body meeting and conduct of the election when due and any other information required by the registrar in pursuance of any of the provision of the state act. जैसे आशा करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। इसमें सीधी सी बात है, कोई भी अगर कंपनी है तो मैं इसको आप समझाना भी चाहूँगा, कोई भी, अ, मतलब कोऑपरेटिव से है कंपनी है तो वो एनुअल आपको जो हर 6 मंथ पे उसको रिटर्न जो भरनी होती है वो भरेगा, पूरे एक्टिविटीज़ की रिपोर्ट होगा, उसके बाद अकाउंट, अम, ऑडिट होना चाहिए, और जो उसके सारे क्या कहते हैं, इसके अलावा समय समय पर सारी चीज़ ध्यान देने वाली बात होती है जो देना चाहिए, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे इस रूल को। इसके बावजूद अगर आप लोगों को, हाँ मैं मानता हूँ कि थोड़ा इंग्लिश में बताया हूँ, क्योंकि एग्जैक्ट मैंने जो Indian constitution में ये चीज़ लिखी हुई है एग्जैक्ट मैंने आप लोगों के सामने रख दिया है, तो हो सकता है थोड़ा समझने में, अ, दिक्कत हो, बट अगर समझ में दिक्कत नहीं आ रही है तो आप मुझे कमेंट करना, मैं इसको एक बार दोबारा हिंदी में बना दूंगा। क्योंकि वो उनका डाउटफुल था तो मैंने एग्जैक्ट वो चीज़ को रख दिया कि उनका जो डाउट है वो डाउट निकल जाए। और अभी सुबह के सात, पौने सात बज रहे हैं और आज फिर आज शनिवार है। आशा करता हूँ आप लोग भी जितने भी, भी वीडियो देखने वाले हैं फिर, और प्रार्थना करूँगा कि आप लोगों का अच्छा दिन हो और एक अच्छे दिन की शुरुआत करें, मेहनत करें। फिर मिलूँगा। जय हिंद।